आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने सेलेक्टिव Learning Adda पर। चलिए स्टार्ट करते हैं वैद्युत क्षेत्र के बारे में आज कुछ समझते हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने बात किया था वैद्युत क्षेत्र क्या होता है, वैद्युत बल रेखाएँ क्या होती हैं। लेक्चर नंबर फोर में हमने ये सब चीज़ डिस्कस किया था। तो आज हमारा जो topic है वो वैद्युत क्षेत्र से लेकर ही है, बट यहाँ पर हम आज ये देखने वाले हैं ये जो वैद्युत क्षेत्र होता है ना, इसका मान कैसे निकालते हैं। हमने तो समझ लिया ये इसमें ये एक सदिश राशि होती है, इसमें एक दिशा होता है, तो उस दिशा का मुझे भरपूर यूज करना है, कैसे हम करेंगे। तो यहाँ पर आज हम सीखने वाले हैं एक बिंदु आवेश के कारण या बहुत सारे आवेश हों, एक से ज़्यादा आवेश हों, तो उनके कारण कैसे हम वैद्युत क्षेत्र की गणना करते हैं। तो हमारा ये एक से या दो लेक्चर इसी पर बेस होगा, how to find electric field. चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम सब लोग। अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो आप हमारे इस लेक्चर को, है ना, पाँच, पांचवा ही आज हमारा लेक्चर है, तो आप कृपया करके पहला लेक्चर दूसरा लेक्चर अटेम्प्ट करें, जिसमें आपको फील आएगा ये चैप्टर कैसे स्टार्ट होती है और कैसे बनती है, इसके बारे में बहुत अच्छे से समझाया गया है आगे। आप जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये जो बल है ना, ये इसको हम बोलते हैं वैद्युत बल। दो चार्ज हैं, ठीक है, ये आपस में आकर्षण या प्रतिकर्षण करते हैं, तो इनको कैसे, ये कैसे लगते हैं एक दूसरे के विपरीत दिशा में या एक दूसरे को कैसे ये प्रतिकर्षित करते हैं, उसके बारे में अच्छे से पीछे वीडियोज़ में बताया गया है, कैसे इनकी दिशाएँ बदल जाती हैं, तो आप ज़रूर देखें। और जैसे हमने फोर्थ लेक्चर में बात किया था, ये जो Electric Field लाइन होती है ना, ये लाइन ये कैसे काम करती हैं, आप देख रहे हो ना। अगर हम इस चार्ज को कहीं पर भी लेके जाएँ तो इनकी जो Field की डायरेक्शन है ना, वो क्या होती है, चेंज होती है। तो बड़े कमाल के हैं ये Electric Field, इनसे हम कुछ नए नए चीज़ें बना सकते हैं, ठीक है। और आप इस समय देख रहे हो ना, जब, जब हम गलतियां करते हैं तो ज़रूर एक आविष्कार का क्या होता है, जन्म होता है। अगर हम गलतियां नहीं करेंगे तो आविष्कार नहीं हो पाएगा। तो गलतियां करना सीखिए, हर चीज़ के बारे में समझना, समझने की कोशिश करिए। तो पिछले लेक्चर में हमने ये देखा था ये Electric Field लाइन कैसे जनरेट होती है, उसमें बताया गया था, बट उसमें ये नहीं डिस्कस किया गया था कि अगर हम कोई एक चार्ज लेके आएँ, कोई एक चार्ज लेके आएँ, तो जैसे ये एक चार्ज है ना, पास में आ रहा है, देखो इसकी जो वैल्यू है ना बढ़ रही है धीरे धीरे। ये जो तीर है ना, तीर ये शो कर रहा है कि इसकी जो मैग्नीट्यूड वैल्यू है, मैग्नीट्यूड मतलब परिमाण, वो कितना होगा। तो आज इस पे हमारा पूरा फोकस होगा। देखिए जैसे जैसे पास में लाते हैं तो इसकी वैल्यू बढ़ती जाती है, ठीक है, और दूर ले जाते हैं तो ये धीरे धीरे कम होता है और ज़्यादा दूर चली जाती है तो इसकी वैल्यू लगभग लगभग जीरो हो जाती है।
तो है ना बड़ा इंटरेस्टिंग। ऐसे ही हम और भी चार्ज लेके आए तो इन सभी चार्ज की वजह से, मान लो कई सारे चार्ज हों, ठीक है, कई सारे चार्ज हों, तो इनके कारण कैसे ये हमारे पास Electric Field जनरेट होंगे, ठीक है। जैसे ये आप देख सकते हैं, एक चार्ज नहीं है, बहुत सारे हैं, ठीक है। इस आवेश को हम अंदर रख देते हैं। चलिए, अगर हम कुछ निगेटिव चार्ज ले आए, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, तो क्या होती है कि भाई इस सिस्टम में, इस निकाय में जो टोटल Electric Field होगा इन तीनों के कारण कितना होगा, उस पर मुझे बात करना है किसी पॉइंट पर, ठीक है। मान लो ये आपका पॉइंट है, यहाँ पर मुझे देखना है ये कितना Field फील कर पा रहा है इन तीनों की वजह से। तो अब उसके लिए हमें कुछ काउंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए बड़ा ही इजी है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, दिशाएँ शो कर लेते हैं, कहीं पर भी निकालना होता है। उसके बाद हम उनका परिमाण लिखना चालू करते हैं विद सदिश एडिशन। सदिश एडिशन का मतलब समान दिशा में है, डायरेक्टली जोड़ देंगे, विपरीत में होंगे माइनस कर देंगे, किसी कोण पर होंगे तो उनके लिए हम दूसरा फॉर्मूला लगाएँगे, under root A square plus B square plus two A B cos theta. जैसा कि ये चीज़ हमने पिछले लेक्चर में बताया है कैसे निकालते हैं। तो चलिए इस, इस topic को और ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। आज का जो हमारा topic है वो सबसे पहले नंबर बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, Electric Field intensity due to a point charge. तो आइए समझते हैं एक पॉइंट के लिए। अगर आपको एक पॉइंट के लिए अच्छे से समझ में आ गया तो आगे आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो देखिए, अगर अपने पास मान लो एक चार्ज है, क्या है, चार्ज क्यू, ये पॉजिटिव का मान लेते हैं। अब मुझे पता करना है कि भाई आर दूरी पर, आर दूरी पर है ना, इसका इफेक्ट कितना होगा, मतलब इसका Field कितना होगा। तो हम क्या करेंगे, एक टेस्ट चार्ज लेके आएँगे क्यू नॉट, उससे कहेंगे जाओ पहले तुम फील करो तुम्हारे ऊपर कितना बल लगता है। तो ये आएगा, कहेगा सर अगर हम कोई आवेश है ना किसी एक ऐसे माध्यम में रखते हैं जिसका परावैद्युतांक क्या है, के है, तो इससे आर दूरी पर है ना एक हम धन परीक्षण आवेश रखते हैं, केवल केवल इसका काम क्या है, बल को फील करना, ठीक है। तो ये वैद्युत बल कितना होगा आपका, इसका जो आंसर आएगा बल का कितना आएगा आपको बता, बताया गया है वन अपान फोर पाई है ना, दोनों आवेश का ऊपर गुणा कर देते हैं, Q into Q naught upon R square होता है, क्यों जी होता है ना। अच्छा, इसकी दिशा किधर होगी, इधर होगी, क्यों, इसी लाइन के अलोंग इधर होगी, बल की जो दिशा होगी इधर होगी।
ये सीधा होगी एकदम, ये जैसे ये। तो अगर बात करें, मान लो आपका ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, कौन सा पॉइंट है? बी। तो फोर्स लगा है बी पर, किसके कारण? ए के कारण, ठीक है। तो ये हमने कर लिया बी ए। तो अब हम बात करते हैं electric field of intensity. Intensity कितनी होगी? तो जैसा कि आपको पिछले लेक्चर में बताया गया था, जो आपका वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की तीव्रता आप इसको याद रखें, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। ई बराबर एफ अपान क्यू नॉट, मतलब जो चार्ज लेकर आएंगे ना, अब ये जरूरी नहीं क्यू नॉट हमेशा शो करें, आप कुछ भी शो कर सकते हो, बस आपको शो करना है, ठीक है। तो F is equal to one upon four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square. यहाँ पर आप क्यू नॉट रखेंगे तो आपका क्यू नॉट कैंसिल हो जाएगा और आपको मिल जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square. जैसा कि इसकी अगर हम बात करें दिशा किधर होगी, जिधर बल की दिशा होगी ना उधर इसकी दिशा होगी, ठीक है। तो इसकी जो दिशा होगी इधर होगी। तो देखिए जब भी हम वैद्युत क्षेत्र की बात करेंगे ना तो इसमें केवल सिंगल आवेश आएगा, जबकि बल में दो चार्ज आते हैं। देखिए जिस पॉइंट पर मुझे निकालना होता है उसका आवेश कट जाता है, कैंसिल आउट हो जाती है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगर एक बिंदु आवेश से, मतलब एक आवेश से ज़्यादा आवेश हो। अच्छा, इसमें एक चीज़ गलती हुई है, ये किस माध्यम में रखा था? के, तो यहाँ पर के से मुझे क्या करना था? डिवाइड। क्या करना था? के से डिवाइड। आप कर दें, ठीक है। अगर मुझे पता करना होता भाई निर्वात में कितना होगा वैद्युत क्षेत्र, तो के का मान वन रख देते। कितना? के का मान वन। आइए समझते हैं। देखिए अगर निर्वात में बात की जाए, निर्वात या वायु में वैद्युत क्षेत्र, ठीक है, तो के का मान कितना होगा? के बराबर वन। तो आप यहाँ पर रख सकते हैं one upon four pi epsilon naught Q upon कितना? आर स्क्वायर, है ना। और इसकी जो दिशा होगी बल की तरफ होगी। किधर होगी? बल की तरफ होगी। चलिए आगे समझते हैं। अब बात करते हैं अनेक बिंदु आवेश के निकाय के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अच्छा, यहाँ पर दो बार लिख उठा है तो आपको इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, चाहे तो हम इसको हटा सकते हैं आराम से, ठीक है जी। अब इसको ध्यान रखिएगा।
इसको हम हटा देते हैं। चलिए, अब क्या है ना कि हमारे पास एक ऐसा निकाय है जहाँ पर बहुत सारे आवेश हैं। क्या है? बहुत सारे आवेश हैं। जैसे मान लो आपका ये Q1 है, ये Q2 है, Q3 है, Q4 है, कितना है Q4। हम यहाँ पर चार आवेश लेते हैं, ठीक है। और आपका एक बिंदु है P, जहाँ पर मुझे क्या करना है, वैद्युत क्षेत्र की गणना करनी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इनका जो सदिश योगफल होगा ना, ऐड करते चले जाएंगे, बीजगणितीय योगफल नहीं, सदिश योगफल, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक जो दूरी है आर वन है, यहाँ से यहाँ तक दूरी are to है, कितना है are to, और यहाँ से यहाँ तक दूरी आर फोर है, और यहाँ से यहाँ तक दूरी are to है, इसको तीन कर देते हैं, ठीक है। तो अब देखना Q1 के कारण जो वैद्युत क्षेत्र आएगा कितना आएगा, E1 बराबर ऐसे E1 आएगा, ठीक है, कितना आएगा one upon four pi epsilon naught Q one upon R one का स्क्वायर। बट आप यहाँ पर ध्यान रखना दिशाएं होनी चाहिए, है ना, दिशा के साथ ऐड करेंगे। तो ऐसे आपका E2 आएगा, क्या आएगा E2, ठीक है। इसकी दिशा मान लेते हैं आपका आर वन कैप होगा, कितना होगा आर वन कैप होगा। एक दिशा ले लेते हैं, वो जब हम न्यूमेरिकल करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कैसे हमें दिशा लेनी है, ठीक है। ऐसे आपका E2 होगा, फिर E3 होगा, तो इनका जो परिणामी होगा, परिणामी, परिणामी वैद्युत, परिणामी वैद्युत, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता ई नेट, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, नेट रिजल्टेंट। तो इनको हम वेक्टर के साथ ऐड कर देंगे डायरेक्ट, ई बराबर ई नेट बराबर E one plus E two plus, ठीक है, ई थ्री। आपको हमने पढ़ाया था बल, है ना, अनेक बिंदु आवेश के कारण, सेम वैसे ही करते हैं। तो ये चीज़ हमने थर्ड लेक्चर में बता रखा है, आप ज़रूर वहाँ से, है ना, सीख के आइए। सेम ऐसे ही हम ऐड कर देंगे, ठीक है। अब सदिश को कैसे हटाते हैं वहाँ पर हमने बहुत अच्छे तरीके से बता रखा है कैसे आपको अप्लाई करना है, तो आप ज़रूर उस, उस लेक्चर को देखिए, ठीक है। चलिए कुछ अब न्यूमेरिकल हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। आज का हमारा पहला न्यूमेरिकल ये रहा आपके सामने। एक अल्फा कण पंद्रह इंटू टेन के power four newton, newton coulomb के वैद्युत क्षेत्र में स्थित है, उस पर वैद्युत बल की गणना कीजिए। न्यूटन पर कूलाम होता है जी, न्यूटन पर कूलाम, ठीक है। तो अल्फा कण है, अल्फा कण बता सकते हैं क्या होता है? टू एच ई फोर होता है, याद रखें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इसी को क्या कहते हैं? अल्फा कण, ठीक है। यानी कि अल्फा कण में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? दो, यानी कि जो आपका आवेश होता है वो टू ई के बराबर होता है। ई का मान आप जानते हैं, टू इंटू टेन के पावर, सॉरी, ई का मान one point six into ten के पावर माइनस के नाइनटीन कूलाम होता है जी। अच्छा अच्छा, ये क्या दे रखा है? ये देखिए वैद्युत क्षेत्र की वैल्यू दे रखी है। वैद्युत क्षेत्र का जो मात्रक होता है आपका क्या होता है? न्यूटन, न्यूटन कूलाम होता है, न्यूटन पर कूलाम। या एक और होता है, ध्यान रखें, वोल्ट पर मीटर होता है। वोल्ट पर क्या होता है? मीटर होता है। ये हम आगे देखेंगे या कुछ न्यूमेरिकल में आ जाएं तो आप ध्यान रखें कि ये आपका वैद्युत क्षेत्र ही है। चलिए आगे देखते हैं। ई का मान कितना है? फिफ्टीन इंटू टेन के पावर फोर, फोर न्यूटन पर कूलाम। तो मुझसे कह रहा है बल की गणना बता दो। ठीक है साहब, बल आपको बताया गया था जो वैद्युत क्षेत्र होता है, बल बटे कितना होता है आवेश, क्या दिक्कत है, इसका गुणा इसमें कर दो, एफ बराबर कितना, ई इंटू क्यू। तो शायद I hope आप इसको कर ले जाएंगे। ई का मान कितना है दोस्तों, आपका मान कितना है, पंद्रह इंटू टेन के पावर फोर इंटू क्यू का मान जे है सरकार, two into one point six into ten के पावर माइनस का उन्नीस है ना। इसका मात्रा क्या होगा, न्यूटन होगा। चलिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं फटाफट। इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे आप, है ना। पंद्रह से पहले आप दो में कर लें, तीस हो गया, और तीस का मल्टीप्लाई सोलह में कर लेते हैं। किसमें, सोलह में। Thirty into one point six into power का आप पावर में कर लें, टेन के पावर फोर, और ये आपका रहा माइनस का उन्नीस, घट जाएगा आपका, कितना आएगा, टेन के पावर माइनस का फिफ्टीन। ओके सर, हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सोलह का मल्टीप्लाई थर्टी में करें, देखिए ये पॉइंट इस पॉइंट को हटा देगा और सोलह ये बन जाएगा, सोलह का मल्टीप्लाई थ्री में होगा तो फोर्टी एट आ जाएगा, इंटू टेन के पावर माइनस के फिफ्टीन न्यूटन। आप चाहें तो एक नंबर के बाद पॉइंट लगा सकते हैं, तो इसमें से एक पावर कम हो जाएगा क्योंकि वहाँ से एक दस निकल जाएगा हमारा, जो पावर में एक कम कर देगा। टेन के पावर कितना, फोर्टीन न्यूटन। आया समझ में? अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया हो तो आप ज़रूर कमेंट करें और बताएं। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड।
अगर आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं तो आप सबसे पहले नंबर इसको ट्राई करिए। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन, समझते हैं क्या दे रखा है। अगर आप इसको कर सकते हैं तो आप ज़रूर कमेंट करना। ठीक है जी, एक इलेक्ट्रॉन है, यानी कि आवेश का मान कितना, एक इलेक्ट्रॉन। कितना अजीब बात है। इसका मान कितना होता है, one point six into ten के पावर माइनस के उन्नीस कूलम। अब ये है ना, एक इलेक्ट्रॉन आवेश के कारण निर्वात में हमें क्या बताना है, वैद्युत क्षेत्र। वाह, मतलब दूरी कितनी दे रखी है, टेन मीटर, एक मीटर है, कितना है, एक मीटर, वन मीटर। अच्छा, तो हमें ई मत बताना है, आर आपके पास है वन मीटर, क्या दिक्कत है, ई बराबर अभी आपको बताया गया था क्या होता है, one upon four pi epsilon naught Q upon कितना, आर स्क्वायर. ठीक है, तो मान रख दो, इसका मान कितना होता है, नाइन इंटू टेन के power ten nine, nine into ten के पावर नाइन, नाइन नाइन ऐसे याद रखना क्रॉस में, इंटू क्यू का मान भाई one point six into ten के पावर माइनस के उन्नीस, जी सर, और आर का मान वन का स्क्वायर। तो आप इनको सॉल्व करें फटाफट। ठीक है, उन्नीस में से नौ गया, कितना बचा, टेन के पावर माइनस के टेन, और सोलह का मल्टीप्लाई नौ में कर लें आप, कितना होगा, एक सौ चवालीस होगा ना। तो एक नंबर के बाद पॉइंट लगा देंगे, इतना आपका बल आ गया। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। चलिए आगे देखते हैं। आप हमारे साथ नोट्स प्रॉपर वे में बनाते रहना। क्या होता है ना कि हम आपको सब चीज़ देने की कोशिश करते हैं कि आपको कंसेप्ट भी समझ में आ जाए, न्यूमेरिकल भी आपके हो जाएं, कुछ छोटे ना कुल मिला के, है ना, और आपको मैक्सिमम हम देने की कोशिश करते हैं। तो आप हमारे साथ बने रहिए और ज़रूर, है ना, आप पेन और कॉपी साथ में होना चाहिए, जिससे आपके नोट्स बन जाएंगे, अच्छे से समझ में आ जाएंगे। अगर आप केवल वीडियो देखेंगे ना तो उसमें ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा। आप मज़ा तो तब है जब आप नोट्स करते हुए चलें। चलिए अब देखते हैं अपना अगला हेडिंग, वैद्युत द्विध्रुव, इलेक्ट्रिक डायपोल। ये क्या होता है साहब? तो दोस्तों इसके बारे में अच्छे से समझते हैं। देखिए भैया, इसमें क्या है ना, वैद्युत द्विध्रुव कभी भी बनाना हो, ठीक है, तो इसमें ज़रूरत पड़ती है दो चीज़ों की। पहला, दो आवेश होना चाहिए, लेकिन दोनों विपरीत प्रकृति के होने चाहिए। हाँ, आवेश का जो परिमाण होना चाहिए ना, समान होना चाहिए, लेकिन प्रकृति, प्रकृति का मतलब पॉजिटिव और निगेटिव होना चाहिए। क्या होना चाहिए? पॉजिटिव और निगेटिव। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है।
ठीक है। और उनके बीच की जो दूरी होती है ना बहुत कम होती है, अल्प होती है, ठीक है। तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, वैद्युत द्विध्रुव कहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर हमने लिख रखा है, दो समान परिमाण एवं विपरीत प्रकृति के बिंदु आवेशों के अत्यंत निकट रखने, रखे होने पर बना निकाय वैद्युत द्विध्रुव कहलाता है। तो भैया मैं आपसे कुछ ऐसा कहना चाहता हूँ कि दो आवेश हैं, एक आपका प्लस का है, एक माइनस क्यू का है, है ना। इनके जो बीच की दूरी है बहुत अल्प है। देखिए ज़रूरी नहीं है कि हम जो माने आप वही माने बीच की दूरी, लेकिन बुक वालों ने मान रखा है तो थोड़ा सा ले लेते हैं बुक का सहारा। मान रखा है उन्होंने टू एल, अल्प दूरी कितनी, साफ टू एल मान रखा है, ठीक है। आप आर भी मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं, you are free let to any value. चलिए हमने अगर टू एल मान लिया ना, तो इसी ये जो निकाय है ना, पूरा एक सिस्टम है ना, इसी को हम क्या बोल देते हैं, वैद्युत द्विध्रुव, इलेक्ट्रिक डाइपोल। चलिए आगे समझते हैं इसके बारे में और। तो मेरे दोस्त इसको देखिए आप, देखिए ये आपका डाइपोल है, दो आपके आवेश हैं, ठीक है। ए मान लेते हैं आपका निगेटिव है, क्या है, निगेटिव है, और बी आपका क्या है, पॉजिटिव है, क्या है, पॉजिटिव है। तो देखिए यहाँ पर दोनों आवेश, दोनों के साइज देख सकते हैं सेम है। साइज का मतलब यहाँ पर जो आवेश की क्वांटिटी है दोनों पे बराबर है, बट ये निगेटिव है, ये साहब ए और बी साहब निगेटिव पॉजिटिव है, और इनके बीच की दूरी ना बहुत अल्प है, बहुत ही कम है। तो इस पूरे सिस्टम को क्या बोलते हैं, वैद्युत द्विध्रुव। और इनको हम चाहे जैसे चाहें तो रोटेट करा सकते हैं जी, ठीक है। अगर इनको Electric Field में रख दिया जाए, कहानी तो यहाँ से स्टार्ट होती है। अगर हम Electric Field ले आए कहीं से तो भाई ये कुछ कारनामा करने लगते हैं, बल लगेगा इसमें, इस पर, तो ये ऐसे कुछ घूम सकते हैं। तो उस बल को भी हम निकालेंगे जिसको हम बोलते हैं बलाघूर्ण। क्या कहते हैं, बलाघूर्ण। अब ये किसी Field बात करनी हूँ भाई, इनके वजह से किसी बिंदु पर Field वो कैसे होगा, तो वो सब चीज़ पर हम बात करेंगे आगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले समझ लेना ये ज़रूरी है कि भाई डाइपोल कैसे होता है, कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है। अब जैसे इनको अगर हम Electric Field में रख दें, ठीक है, तो अब अगर हम चाहें तो ये देखिए अपने आप घूम रहे छोड़ने के बाद, ठीक है। तो कुछ तो लगता होगा, कोई बल होगा ऐसा जो लगाया बल और ये घूम गया, ठीक है। अब देखना पूरा हमने घुमा दिया, फिर घूम करके उसी स्टेट में आ जाता है। तो ये क्या चीज़ है, यही आपका बलाघूर्ण है। क्या है, बलाघूर्ण, जिसके बारे में हम आगे देखने वाले हैं।
है ना, बड़ा ये इम्पोर्टेंट है। तो ये आप देख सकते हैं पॉजिटिव, ये निगेटिव, ठीक है। अगर हम इसको हटा दें तो देख सकते हैं आप Electric Field की डायरेक्शन शो कर रहा है। चलिए कोई बात नहीं, आगे हम देखेंगे इसके बारे में और अच्छी अच्छी जानकारियाँ रखेंगे। आइए अब समझते हैं द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है। द्विध्रुव तो समझ में आ गया, ये कॉम्बिनेशन होता है दो दो चार्ज का, लेकिन एक पॉजिटिव होना चाहिए एक नेगेटिव। चलिए बहुत अच्छा। अच्छा, द्विध्रुव आघूर्ण है ना, समझने से पहले इनके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। ऐसे अणु जिनके सिरे पर धनावेश तथा दूसरे पर समान परिमाण का ऋण आवेश हो, तो आपके एस सी एल होते हैं। क्या होते हैं? एस सी एल। यहाँ पर आप देख सकते हैं एस सी एल जितना प्लस होता है उतना सी एल पे माइनस। ये आपके है ना किसका निर्माण करते हैं? वैद्युत द्विध्रुव का निर्माण करते हैं। अभी हम एन एस थ्री जो होता है, है ना, इन पे जो हाइड्रोजन लगा होता है कुछ इस तरह से लगा होता है, ठीक है। किस तरह से? इस तरह से। जैसे अगर आपको हम समझाने की कोशिश करें तो आप देखिए, है ना, आपको केवल फील करना है जी। तो आप यहाँ पर देखिए, ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये वाटर के लिए है। किसके लिए? वाटर, जल के लिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर हम बॉन्ड लेंथ कम करते हैं, क्या करते हैं, बॉन्ड, बॉन्ड एंगल कम करते हैं, तो इसका द्विध्रुव आघूर्ण बढ़ता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जी, देखना ध्यान से। अगर हम इनके बीच का एंगल कम करते हैं तो आपका जो ये, ये क्या है, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन है, द्विध्रुव आघूर्ण की डायरेक्शन है। देखना कम कर, ज़्यादा करते हैं जब एंगल, है ना, तो ये गायब हो जाता है पूरी तरह से, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये दोनों वेक्टर मिलकर के एक नया रिजल्टेंट वेक्टर आएगा। तो आपने देखा ना, ऐसे ही आपके हाइड्रोजन जुड़े होते हैं, मतलब पानी में हाइड्रोजन ऑक्सीजन से जुड़े होते हैं। और एग्जाम्पल देखते हैं इसके, जैसे आपका मीथेन है, सी ओ टू है, तो ये सब इसके क्या है, एग्जाम्पल हैं। जैसे अभी आपको वाटर वाला आपको हमने दिखाया, ठीक है, वाटर में कैसे होता है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ये बीच में ऑक्सीजन लगा होता है, ठीक है। इस पे जो लोन पेयर होते हैं इन पे कुछ ऐसा होता है, ठीक है। ये आपके प्लस के होते हैं, ये माइनस के होते हैं, ये इनको ऐसे खींचते हैं तो इससे इनकी एक रिजल्टेंट डायरेक्शन आ जाती है। चलिए आगे अब देखते हैं वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है। देखिए अगर आपको यहाँ तक समझ में आया ना तो इसमें कुछ नहीं है। वो जो आपका वैद्युत द्विध्रुव था ना, उसका मान कितना होता है वो इसमें बताया गया है। जैसे आपके पास दो आवेश होंगे, एक माइनस का होगा एक प्लस का होगा, क्या का होगा, प्लस का होगा, है ना। होंगे दोनों समान होंगे समान परिमाण में, और प्रकृति दोनों की क्या होगी, विपरीत। अगर इनके बीच का लेंथ टू एल हो तो क्या करते हैं, जो आपका वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है ना, डाइपोल मोमेंट, उसको पी से डिनोट किया जाता है। इस पी का मान जो होता है ना, एक आवेश का परिमाण ले लो और उनके बीच की दूरी ले लो, ये जो गुणनफल होता है ना, यही क्या होता है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है। इसकी जो दिशा होती है, क्या दिशा, निगेटिव चार्ज टू है ना, ऋण आवेश से किधर होती है, धन आवेश की तरफ होती है। किधर होती है, ऋण आवेश से धन आवेश की तरफ। तो इसकी जो दिशा होगी इधर होगी, पी की दिशा। आइए इस पे एक न्यूमेरिकल देखते हैं। जैसे अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं, ये क्वेश्चन है आपका, जैसे आपके पास प्लस टू क्यू आवेश है, यहाँ पर बीच की दूरी मान लो आर है, ये आपका माइनस का टू क्यू है। तो अगर बात करूं भाई पी बता दो मुझे, पी का मतलब द्विध्रुव आघूर्ण बता दो कितना होगा। तो आप कहेंगे सर आप कोई सा एक परिमाण ले लो दोनों चार्ज में से, टू क्यू ले लो और बीच की दूरी ले लो आर, ठीक है। हम यहाँ पर टू एल जो है ना वो आर के बराबर है, तो आप ये मत ध्यान रखना, मतलब दिमाग में ये मत बैठा लेना कि एल से एल चाहिए मुझे, नहीं, टू एल, इनके बीच की जो दूरी होती है टू एल। आज हमारे पास आर है तो आर से गुणा कर देंगे, यानी कि टू क्यू इंटू कितना होगा आर। अब एक नया क्वेश्चन देखो आप, कुछ ऐसे केसेस होते हैं कि वहां पर आपको दिखते नहीं है, बनाना पड़ता है, दिखते नहीं है, बनाना पड़ता है। अच्छा सर वो कौन से क्वेश्चन होते हैं? तो देखो है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। जैसे मान लो आपका ये माइनस का थ्री क्यू है, ठीक है, यहाँ पर आपके पास प्लस फाइव क्यू है, कितना है प्लस फाइव क्यू, और यहाँ पर आपके पास माइनस का टू क्यू है। बोल दिया गया कि सर ऐसे कुछ अरेंजमेंट है तो आप इनके द्विध्रुव आघूर्ण निकाल के दीजिए, है ना, इनका जो बीच की दूरी है वो आर वन ले लो और इनके बीच की दूरी आर टू ले लो। बस ये ध्यान रखना ये माइनस के हैं, ये आर टू है। देखिए यहाँ पर दूरियां कुछ भी दे सकता है, बस आप ध्यान रखना, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पहले मुझे वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बनाना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? बनाना पड़ता है। अब कैसे बनाएंगे, आइए सीखते हैं। देखिए भैया आपको कैसे बनाना है। देखिए माइनस का थ्री क्यू है ना, तो इसके सामने आपको प्लस का थ्री क्यू चाहिए, क्योंकि भाई मैग्नीट्यूड बराबर करने हैं, परिमाण बराबर होना चाहिए। तो इसी पाँच क्यू में से तीन क्यू अलग कर दो, प्लस के मिल गया कि नहीं, और इनके बीच की दूरी आर वन है। अच्छा इसमें अब कितना बचा, प्लस का टू क्यू, वो इसके सामने एडजस्ट हो जाएगा माइनस टू क्यू वाले के सामने माइनस का टू क्यू, ठीक है। इस पाँच के हम टुकड़े कर देंगे। अच्छा इसकी जो दिशा आएगी पी वन की, पहले इसके कारण पी वन, इसकी दिशा इधर होगी, है ना, माइनस से प्लस, इसकी दिशा इधर होगी, ठीक है। ये आपका मान लो पी टू है, ठीक है, क्या है, पी टू है। तो आप इसके इसे कैसे करेंगे, ये आपका पी टू है, तो सबका मान निकाल लेते हैं जी। मान लो पी वन आपके पास आया कितना, three Q into R one, और पी टू कितना आया, थ्री कितना है, two Q into R two, ठीक है। यहाँ पर एक कंडीशन डाल देते हैं, ये आपका आर टू है, कंडीशन ये डाल देते हैं, जो आपका आर वन है ना बड़ा है किससे, आर टू, आर टू से, तो समझ में आ गया पी वन ज़्यादा है और पी टू क्या है, कम है, तो इनका जो परिणामी होगा ना वो किधर आएगा, इधर आएगा पी, तो इसकी जो नेट दिशा होगी ना इधर होगी, ठीक है। तो पी नेट जो आएगा, ध्यान रखना, इसकी दिशा वाले को ले लेंगे पहले, मतलब पी वन को ले लेंगे और हम उसमें से माइनस कर देंगे। क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। किसको माइनस करेंगे, माइनस किसको करेंगे, पी टू को करेंगे, क्योंकि वो उसके विपरीत दिशा में है। देखिए समान दिशा में होता है ऐड कर देते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, ऐड कर देते एकदम, ठीक है। बट यहाँ पर हम ऐड नहीं कर सकते हैं क्योंकि विपरीत दिशा में है, तो हमने माइनस किया है जी, ठीक है। अच्छा सर माइनस किया है तो कैसे, three Q into R one minus two Q into R two. देखिए यहाँ पर आप क्यू कॉमन कर सकते हैं केवल, तो थ्री आर वन माइनस के टू आर टू। अब यहाँ पर जो भी दूरी दी जाए तो आप यहाँ पर रख के आप सॉल्व कर लेना, तो आपका आंसर आ जाएगा, है ना। इसलिए हमने कोई क्यू का ना आर वन आर टू का मान लिया है। अब ध्यान रखना क्वेश्चंस कैसे भी पूछे जाएं आपसे डील होना जरूरी है। चलिए आगे समझते हैं। तो अब भैया बात करेंगे आगे वैद्युत द्विध्रुव के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, और इसके अंदर का क्या आता है, अक्षीय अथवा निर, निरक्षीय, ठीक है। यानी कि अक्षीय का मतलब होता है कि भाई देखो अपने पास द्विध्रुव है, है ना, एक माइनस का क्यू होता है, एक प्लस का क्यू होता है, ठीक है। अब हम ये चेक करना चाहते हैं भाई ये दोनों एक आवेश का क्या है, कॉम्बिनेशन है। हम ये पता करना चाहते हैं इस पी बिंदु पर, देखना अक्ष के अलोंग रखा गया है, तो इसको बोलते हैं अक्षीय स्थिति या अनुदैर्ध्य स्थिति। बात समझ में आई ना। तो हम ये निकालना चाहेंगे इस पी बिंदु पर, है ना, इसके केंद्र से आर दूरी पर कितना वैद्युत क्षेत्र होगा। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है डे, डेरिवेशन, ये दोनों डेरिवेशन है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो और निरक्षीय का मतलब होता है कि आपका ये प्लस माइनस क्यू ये है, ये क्या है माइनस क्यू, और ये आपका प्लस क्यू है, है ना। इसके मध्य बिंदु, ये जो मध्य बिंदु वाली लाइन है ना, इसी को कहते हैं क्या, निरक्षीय स्थिति। अब पी पॉइंट आपका ऊपर हो या नीचे हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। बस मुझे क्या करना है, निकालना है इस, इस मध्य बिंदु पर, है ना, इस लाइन पर किस कोई बिंदु मान लेंगे, उस पी बिंदु पर हमें क्या निकालना होगा, वैद्युत क्षेत्र ईपी।
ठीक है, तो ये सब चीज़ हम अगले नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे, जो एग्ज़ाम पर्पज़ से ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है। तो अगर आपको ये पूरा समझ में आया हो तो आप अपने इस वीडियो को, है ना, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको इसमें क्या अच्छा लगा और क्या अच्छा नहीं लगा, ठीक है, जिससे वीडियोज़ को और बेहतर तरीके से बनाया जा सके। चलिए, ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।